नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। हिंदू धर्म में सबसे ज्यादा श्री hanuman chalisa का पाठ किया जाता है, क्योंकि इसके पाठ से सभी के दुख और कष्ट मिट जाते हैं और साथ साथ श्री हनुमान जी का आशीर्वाद भी मिलता है। लेकिन बहुत कम लोग hanuman chalisa लिखे जाने की कहानी जानते होंगे। hanuman chalisa की रचना किसी मंदिर या आश्रम में नहीं हुई थी, बल्कि ऐसा माना जाता है कि hanuman chalisa की रचना जेल में हुई थी। इसके पीछे एक बहुत ही रोचक कथा है जो बहुत प्रचलित है। आइए जानते हैं उस कथा को। स्वामी Tulsidas जी भगवान राम और श्री hanuman के प्रबल भक्त थे और इनके दर्शन पाने के लिए उत्सुक रहते थे। वे प्रतिदिन शाम को गंगा घाट के पास राम नाम का जाप और रामचरितमानस का पाठ किया करते थे। सच्ची भक्ति के कारण उनकी ख्याति बहुत फैल रही थी। जो व्यक्ति Tulsidas जी से राम कथा सुन लेता वो धन्य हो जाता और उनके मानसिक और शारीरिक कष्ट खत्म होने लगे। इस वजह से लोग उनको जादूगर कहने लगे। बात फैलती फैलती सम्राट अकबर के दरबार में आ पहुंची। अब क्या था, अकबर ने संत Tulsidas जी को बुलावा भेजा। दरबार में जाने के बाद अकबर ने Tulsidas जी से कुछ चमत्कार दिखने के लिए कहा, लेकिन Tulsidas जी ने साफ मना कर दिया और कहा कि भक्ति कोई दिखावे की वस्तु नहीं है। अकबर ने फिर Tulsidas जी से अपनी प्रशंसा में ग्रंथ लिखने को कहा, लेकिन Tulsidas जी ने कहा, मैं श्री राम जी और hanuman जी के अलावा किसी की स्तुति नहीं गा सकता। अकबर उनकी इस बात से बहुत खफा हुआ और गुस्से में Tulsidas जी को बंदी बनाने का आदेश दे दिया। बंदी बनाने के बाद उन्हें जेल में डाल दिया गया। Tulsidas जी ने जेल में श्री hanuman chalisa की रचना की। कहा जाता है कि Tulsidas जी ने 100 बार श्री hanuman chalisa का पाठ किया, जिससे hanuman जी के आदेश से अकबर के महल और आसपास सभी जगह बंदरों ने हमला कर दिया और सब कुछ तहस नहस कर दिया। एक बूढ़े हाफिज ने अकबर को बताया कि यह हिंदू फकीर का चमत्कार है। अकबर तुरंत Tulsidas जी के चरणों में गिर गया, माफी मांगी और उन्हें मुक्त कर दिया। इसके बाद Tulsidas जी ने श्री hanuman chalisa पूरी की और उसमें दोहा जोड़ा, जो शत बार पाठ कर जोई छूटी बंदी महासुख होई। इसका अर्थ है जो 100 बार hanuman chalisa का पाठ करेगा वो हर तरह के बंधन से मुक्त हो जाएगा। आप भी पढ़िए श्री hanuman chalisa और हो जाइए धन्य। जय श्री राम।